हेलो गाइस गाइस आज का जो हमारा वीडियो है, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं वायरल वेबसाइट के बारे में। अब बहुत लोग ये सोचेंगे कि वायरल वेबसाइट क्या होता है, तो जनरली आप लोगों को मालूम होना चाहिए जिस भी वेबसाइट पे हम काम करते हैं या तो वो ट्रेंडिंग टॉपिक को कवर करती है या तो वो ए, मतलब एवरग्रीन टॉपिक को कवर करती है। तो जो एवरग्रीन वाली वेबसाइट होती है उसमें क्या होता है कि हमें अपने आर्टिकल को रैंक कराने के लिए काफ़ी फोर्स करना पड़ता है, हमें बैकलिंक बनानी पड़ती है, अच्छा कंटेंट लिखना पड़ता है और उसके बाद उस के कीवर्ड्स को रैंक कराने के लिए मतलब कुछ टाइम देना पड़ता है, क्योंकि इतनी जल्दी एवरग्रीन कंटेंट रैंक नहीं होते हैं। ओके, वहीं अगर मैं दूसरी तरफ बात करूं वायरल वेबसाइट की, वायरल वेबसाइट मतलब वो वेबसाइट जिसमें आप ऐसे कंटेंट को कवर करते हो जो कि ट्रेंडिंग कंटेंट होते हैं, जो कि लोग सर्च कर रहे होते हैं इंस्टेंट। मतलब अभी जैसे कोई योजना आई या फिर कोई जॉब आई या फिर कोई वैकेंसी आई या फिर कोई भी अपडेट आया, तो उसके रिगार्डिंग अगर आप आर्टिकल लिखते हो अपनी वेबसाइट पे तो वो आर्टिकल एक ट्रेंडिंग आर्टिकल है जिसे आप जितनी जल्दी इंडेक्स करा दोगे और जितनी जल्दी एक अच्छी पोजीशन पे ला दोगे, ठीक है, आप पोजीशन लाना ये सब चीज़ें डिपेंड होती हैं आपकी वेबसाइट की अथॉरिटी पे, तो आपकी वेबसाइट पे उतनी ही जल्दी आपको काफ़ी अच्छा ट्रैफिक देखने को मिलेगा और वही ट्रैफिक आपको काफ़ी अच्छी अर्निंग कन्वर्ट करके देगा। ओके, तो आज मैं आप लोगों को कुछ वायरल टॉपिक्स के बारे में बताऊंगा और वायरल वेबसाइट की क्या खूबी होती है, किस तरह आप वायरल वेबसाइट बना सकते हो, कैसे जल्दी से जल्दी ग्रो कर सकते हो, वो सभी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और जितने भी लोग न्यू हो जो ऐसे ही टॉपिक फाइंड करते हो, ओके, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो और सबसे इंपॉर्टेंट बात, चैनल को सब्सक्राइब करो, ओके, क्योंकि बहुत लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो। मेरा डिमोटिवेशन मतलब, मतलब ये समझो कि अंदर से बिल्कुल मन ही नहीं करता वीडियो बनाने का। ओके, तो चैनल को पहले सब्सक्राइब करो और जो टॉपिक बता रहा हूँ इसे ध्यान से सुनो। ओके, तो देखो जैसे कि हम कोई वेबसाइट बनाते हैं तो उस पर हम एवरग्रीन कंटेंट अगर कवर करते हैं तो उसको टाइम लगता है रैंक होने में, या फिर कभी-कभी हमें उसे रैंक कराने के लिए फोर्स करना पड़ता है बैकलिंक की हेल्प से, और ये चीज़ आपको न्यू वेबसाइट में तो करना ही करना होता है। लेकिन अगर हम वहीं एक ऐसी न्यू वेबसाइट बनाएं जो कि वायरल कंटेंट को कवर करती है, तो उसके लिए अगर हम कुछ इधर-उधर की फर्जी बैकलिंक भी बना दें, लो क्वालिटी की भी बैकलिंक बना दें, या फिर हम कुछ ऐसे एक्सपायर डोमेन से निकाल के डोमेन्स को जिनकी पहले से ही अथॉरिटी ज़्यादा है, उन डोमेन्स पे अपनी वेबसाइट बना दे जिनका डी ए पी ए काफ़ी हाई है और उस पे वो सारे वायरल टॉपिक कवर करें, तो वो सारे जो कवर टॉपिक होंगे वो जल्दी से जल्दी रैंक हो जाएंगे। आज के टाइम पे आपने देखा होगा गूगल ट्रेंड पे लाखों ऐसे टॉपिक होते हैं जो डेली ट्रेंड होते हैं इंटरनेशनल लेवल में। अगर देखा जाए इंडिया में डेली हर एक कैटेगरी के कोई ना कोई टॉपिक हमेशा ट्रेंड पे होते हैं। और आपने गूगल ट्रेंड अगर कभी यूज़ किया होगा तो गूगल ट्रेंड पे हर कैटेगरी को अलग-अलग मतलब जो ट्रेंडिंग टॉपिक होता है वो हमें गूगल शो करता है। अगर आप स्पोर्ट्स में जाना चाहो तो स्पोर्ट्स के देख सकते हो। इस टाइम पे जैसे आईपीएल चल रहा है तो आईपीएल एक ट्रेंडिंग टॉपिक है, डेली जो मैच हो रहे हैं, ओके, देखा आईपीएल, आईपीएल के ऊपर है ना, जो मैच हो रहे हैं उसके रिगार्डिंग उसके प्लेयर्स की लिस्ट या फिर उसके रिगार्डिंग कुछ और भी चीज़ें, तो ये सभी चीज़ें जो होती हैं ये सभी चीज़ें डिपेंड होती हैं आपके कंटेंट, आपके सर्च पे, क्योंकि ये ट्रेंडिंग है, इसे लोग सर्च कर रहे हैं। और इन्हीं टॉपिक को अगर हम अपनी वायरल वेबसाइट में कवर करें तो हमारा आर्टिकल इंस्टेंट रैंक करेगा और इंस्टेंट हमें ट्रैफिक देगा, जिसे हम कन्वर्ट कर सकते हैं अच्छी अर्निंग में। ओके, आपको मैं कुछ आइडिया दे देता हूँ ट्रेंडिंग और वायरल टॉपिक्स का। तो सबसे पहले अगर आप वायरल टॉपिक पे काम करना चाहते हो तो उसमें आती है जॉब वेबसाइट। आपने देखा होगा कभी कभार कोई भी ऐसी वैकेंसी निकल आती है, ओके, जिसके रिगार्डिंग लोग काफ़ी सर्च करते हैं, उसके एडमिट कार्ड, उसका जो सिलेबस है, उसकी आंसर की, या फिर कह लो उसका रिजल्ट, ओके, उसका फॉर्म, ये सभी चीज़ें लोग सर्च करते हैं। तो अगर आप भी कोई ऐसी वेबसाइट बना रहे हो जो कि जॉब के रिगार्डिंग अपडेट देती है तो आप इजीली उस पर काफ़ी अच्छा ट्रैफिक ला सकते हो। इसमें आपको बैकलिंक भी नहीं बनानी पड़ती है, बस आपकी वेबसाइट की अथॉरिटी अच्छी होनी चाहिए। तो अथॉरिटी कैसे इंक्रीज़ करोगे वो भी मैं अभी आपको बताता हूँ। ओके, तो अभी बस आप इतना समझ लो कि सरकारी रिजल्ट जो ये वेबसाइट है ये एक ट्रेंडिंग टॉपिक वेबसाइट को कवर करती है। ओके, बाकी आप जो गवर्नमेंट जो भी वेबसाइट है उस पर अगर आप टॉपिक लिख रहे हो तो वो एक ट्रेंडिंग टॉपिक होता है। ओके, दूसरा आपको मालूम होगा योजना। अब योजना बहुत लोग पूछेंगे कि योजना क्या होता है, तो आपको मालूम होगा हर स्टेट में हर गवर्नमेंट अपने जो स्टेट के लोग होते हैं उनके लिए कोई ना कोई योजना निकालती रहती है। जैसे कुछ मान के चलो इस समय किसान के लिए कोई योजना आ गई, ठीक है, राशन की कोई योजना आ गई, कुछ भी योजना निकाला करती है। तो इस तरह की योजना को लोग सर्च करते हैं क्योंकि उनको इससे प्रॉफिट होता है, उनको इससे काफ़ी चीज़ें मिलती हैं। ओके, तो अगर आप ऐसी वेबसाइट बना रहे हो जिस पे आप केवल योजना बता रहे हो और कोई अचानक से एक ऐसी योजना आ जाए जिससे मतलब पूरे स्टेट का काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है, या फिर उससे मतलब ये समझ लो कि आपने कोई ऐसी वेबसाइट बनाई जिस पे आप केवल और केवल ऐसे टॉपिक कवर कर रहे हो जो योजना के रिगार्डिंग है, और कोई उसी टाइम पे एक ऐसी योजना आ गई जिससे लोग काफ़ी सर्च करने वाले हैं। ओके, तो उस टाइम पे अगर आपका कंटेंट टॉप पे रहा तो वो वायरल हो जाएगा, टॉप पे नहीं भी रहा तब भी कोई ना कोई कीवर्ड से आपको ट्रैफिक मिलने लगेगा और आपका जो ट्रैफिक है वो काफ़ी हाई चला जाएगा। ओके, योजना वेबसाइट। तीसरी जो वेबसाइट होती है न्यूज़ वेबसाइट। आपको मालूम होगा न्यूज़ वेबसाइट वैसे तो जनरली काफ़ी ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी कैटेगरीज हैं जहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट्स काम मतलब वो कंटेंट कवर नहीं करती हैं। जैसे एंटरटेनमेंट रिगार्डिंग, एंटरटेनमेंट में भी बहुत सी ऐसी कैटेगरीज मैंने देखी, मतलब एंटरटेनमेंट के अंदर की भी बहुत सी ऐसी सब कैटेगरीज है जिन पे न्यूज़ साइट्स कवर नहीं करती हैं। तो आप अगर उनको कवर करो तो आप काफ़ी अच्छा ट्रैफिक ला सकते हो। ये वायरल कंटेंट है, इस पर बैकलिंक के लिए आपको फोर्स नहीं करना पड़ता, इस पर बस आपको आर्टिकल लिखना है, उसे रैंक कराना है। तीसरा है विकी ब्लॉग्स। अब विकी ब्लॉग्स क्या होता है, तो जनरली जैसे कोई सेलिब्रिटी, न्यू सेलिब्रिटी आई, ओके, आप उसके बारे में जानते नहीं हो, आप नहीं जानते हो तो बाकी लोग भी नहीं जानते हो, तो आपने तुरंत उनके बारे में जानकारी ले करके अपने ब्लॉग पे बता दी कि ये ये एक्टर हैं, ये ये ये, तो आपके वेबसाइट पे भर भर के ट्रैफिक आएगा क्योंकि उनको लोग सर्च कर रहे हैं। कोई न्यू एक्टर जब आती है, ओके, तो आपने देखा होगा वो शुरू में तो इतनी ट्रेंड नहीं कर रही होती है, लेकिन जब उनकी कोई मूवी या फिर कोई ऐसी फिल्म आ जाती है या फिर कोई भी वेब सीरीज़ आज के टाइम पे या कुछ भी अगर शो भी आ गया तो वो धीरे धीरे मतलब पॉपुलर हो जाती हैं और फिर धीरे धीरे उनकी सर्च भी बढ़ने लगती है। उस टाइम पे अगर आप उनके रिगार्डिंग कोई टॉपिक कवर कर दो तो आपको काफ़ी अच्छा ट्रैफिक देखने को मिलेगा। ओके, अब ये तो आपने समझ लिया कि किस किस टॉपिक पे आप अपनी वायरल वेबसाइट बना सकते हो। अब वायरल वेबसाइट को जल्दी से जल्दी ग्रो कैसे करना है वो मैं बता दूं। तो अगर आप कोई फ्रेश डोमेन से वेबसाइट बनाओगे तो आपको काफ़ी टाइम लगेगा अपने वेबसाइट पर ट्रैफिक लाने में, क्योंकि आपकी अथॉरिटी ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल ही नहीं है। और अथॉरिटी बनाने में आपको साल भर का समय लग जाता है, ट्रस्ट, अथॉरिटी, ये सब चीज़ें बनाने में। उसके बाद कहीं जा कर के गूगल आपको अच्छी पोजीशन देता है, जिसके बाद आपके कंटेंट, जो वायरल कंटेंट आपने लिखे हैं वो फर्स्ट पेज पे रैंक होते हैं और वहाँ से ट्रैफिक मिलता है। लेकिन अगर हम एक्सपायर डोमेन जो ऑलरेडी इन टॉपिक पे काम कर चुके हैं या फिर जिनका डी ए पी हाई है, ओके, तो अगर हम उन्हें बाय कर लें और उनके ऊपर अपना ब्लॉग बनाएं और उन वेबसाइट को जो भी हमने ब्लॉग बनाया है उसको अगर हम अप्रूवल मतलब अप्रूवल करा लें एडसेंस से, तो हम जो भी वायरल कंटेंट लिखेंगे वो जल्दी से जल्दी रैंक करेगा। क्यों? क्योंकि मेरी वेबसाइट का जो डी ए पी है वो पहले से ही हाई है, ओके, और काफ़ी ट्रस्टेबल है, तो उससे हमें एक बूस्ट मिलेगा, प्लस पॉइंट मिलेगा अपने कंटेंट को जल्दी से जल्दी रैंक कराने का। ओके, तो आप एक्सपायर डोमेन को यूज़ कर सकते हो वायरल वेबसाइट के लिए। दूसरा, अपने वायरल वेबसाइट का टॉपिक आप गूगल ट्रेंड की हेल्प से ले सकते हो। आप डेली अपनी कैटेगरी चूज़ कर लो और उस कैटेगरी के रिगार्डिंग डेली टॉपिक को सर्च करो, जो भी टॉपिक आपको मिले बस उस पर कंटेंट लिखो, उसे पोस्ट करो। ओके, जैसे ही वो आप पोस्ट करोगे उससे सर्च कंसोल के थ्रू जल्दी से जल्दी इंडेक्स करा दो और फिर आपका वो कंटेंट जल्दी से जल्दी आपको ट्रैफिक देने लगेगा। ओके, बाद में या फिर स्टार्टिंग में कुछ टाइम के बाद आप कुछ बैकलिंक्स बनानी चालू कर दो, ठीक है, क्वालिटी बैकलिंक्स बनाओ जिससे अथॉरिटी आपकी और इंक्रीज़ हो। जितनी ज़्यादा अथॉरिटी आप इंक्रीज़ करोगे अपनी वेबसाइट की, उतनी जल्दी आप अपने कंटेंट को एक अच्छी पोजीशन पे ला सकते हो, ठीक है, बिना फोर्स के और बिना किसी अदर टूल के। ओके, तो आप उसका यूज़ करो और ईजिली मूव करो। ओके, तो ये पूरा प्रोसेस है एक वायरल वेबसाइट का। बहुत लोग ट्रैफिक के बारे में पूछते हैं, तो आप अगर ट्रैफिक लाना चाहते हो इंस्टेंट तो आप वायरल वेबसाइट पे काम कर सकते हो। एवरग्रीन में टाइम लगता है, कोई उसके लिए शॉर्ट मेथड नहीं है। ओके, एवरग्रीन पे टाइम लगेगा ही, क्योंकि गूगल हर एक चीज़ चेक करता है तब एक पोजीशन देता है आपके कीवर्ड्स की, आपके आर्टिकल्स की। ओके, और वहीं अगर मैं बात करूँ वायरल में, तो वायरल में इंस्टेंट आप रैंक कर जाओगे, ट्रैफिक मिलेगा, बाद में वो गूगल जब चेक करेगा, डी रैंक करेगा, वो सब चीज़ें बाद में होती हैं, लेकिन आपको इंस्टेंट ट्रैफिक मिलता है और उसी से आप काफ़ी अच्छी अर्निंग भी कर सकते हो। ओके, तो आप अगर वायरल वेबसाइट पे काम करना चाहते हो तो एक टॉपिक सेलेक्ट करो, उस पर काम स्टार्ट करो। ओके, तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही, गुड बाय।